श्रीमती कल्पना बालमिक राजपूत है मैं दहाने गाउं से हूँ और मैं या मेहाणी उपनगर गाउं में रहती हूँ कईन बेठी हो तो हाथ hindsight सकती है अगर कईन बेठी हो तो अपने दोनों हाथ हिला सकती है श्रीमती कल्पना बालमिक राजपूत धाने गाउं से हूँ और मैं मोहाडी उपनगर गाउं में रहती हूँ मेरा मोबाइल नंबर ये, कहीं बेटी है, हाथ दिलादो, हाँ ठीक है दिख गए हो, एक बार ऐसे वापिस दिलादो, ठीक है, बाबा, शिवजी पे चड़ाये गए, शेहत की बेल पत्र, और बाबा की कथा श्रवन करने का फल क्या, गुर्देव, मेरा बेटा, घर पर बेठे-बेठे, नोकरी की तैयारी करता, पर कहीं नोकरी नहीं लगी इसको तीन साल होगा, आकरी में वो हार गया, मुझे कहता आई, मेरी कभी नोकरी नहीं लगना है सरकारी, ये पक्कान, गुर्देव, आप मालागाओं की कथा में कथा करने आये थे, तब हम लोग कथा सुनने के लिए गए थे, उसमें आपने एक बात कही थी कि, बेलपत्री के मद्यपत्ती पर जब पूरी मेहनत करो, तो एक मद्यपत्ती पर लगाया गया शहद, एक चावल का दाना, शिवजी को चड़ा कर जाने, हम लोग सीहोर भी गए, वहाँ से रुद्राक्ष ले कराए, कंकरशंकर पूजन करी, बेटा जो हार चुका था मन से, बाबा का हम क्या गुणगान करें गुर्देयो, बेटे ने एक बर फिर पापिस से सरकारी नोकरी के लिए अपलाई करा, और बाबा की क्रिपा इसी हुई, कि अपकी बार बाबा ने उसको सिलेक्शन करा दिया, और मेरा बेटा भारती सेना, बी एस एप में लग गया, मैं बाबा को यहां नमन करने आँ, गुर्देयो, जैसे बाबा जब देता है तो छपर फार कर देता, गुर्देयो, मुझे अंदाजा नहीं था, कि बाबा सही में इतना देता है, मेरे एक बेटे को तो बाबा ने सरकारी नोकरी में लगा दिया, पर बाबा ने मुझे कम नहीं दिया, और करपा मेरे बाबा ने बरसा दी, और जो मेरा बाबा ने दूसरी करपा करी मेरे दूसरे बेटे पर भी, आज बाबा की करपा इतनी है गुर्देयो, कि दुनिया के लोग हस्ते थे पर मेरे बाबा ने जो दिया मेरे दोनों बच्चों को ही उन्होंने काम से लगा दिया और बाबा की कृपा मुझ पर हुई मैं बाबा को नमन करने आए आपने एक लाइन कही थी गुर्देयो खुद को महादेयों से जोड़ दो और बाकी का सम महादेयों पर छोड़ दो तो बाबा समालता जरूर है बेटिये मा एक पत्रोर बड़ा सुन्दर आया है